हाय गाइस, क्या हाल है? Welcome to the new video of PHP tutorial. Guys, आज के वीडियो में हम PHP में जो लूप्स होते हैं उसके बारे में देखेंगे। तो बेसिकली PHP में लूप्स चार तरह के होते हैं। एक है व्हाइल लूप, दूसरा है हमारा DoWhileLoop, और नंबर थ्री पे है फॉर लूप, और आखिर में नंबर फोर पे है फॉर ईच लूप। तो बेसिकली यही चार लूप है PHP में। तो मैं इसको कमेंट आउट कर देता हूँ। तो पहले हम PHP में व्हाइल लूप के बारे में देखेंगे। आप व्हाइल लूप के जैसे ही इंटर मारेंगे तो आपके सामने ऐसा एक आ जाएगा। तो ये सबलाइन टेक्स्ट का एक बहुत ही अच्छा फ़ायदा है कि हमें एक सजेशन की तरह दे देता है कि, कि कैसा लिखना है, व्हाइल लूप में कैसा होता है। तो आप देख सकते हैं कि बेसिकली व्हाइल के अंदर एक कंडीशन है और सेकंड ब्रैकेट के अंदर यहाँ पे कोड लिखना है, तो इसलिए कोड लिख के कमेंट कर दिया है। दोस्तों, इससे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि लूप्स हम किस लिए यूज करते हैं। तो मान लो अगर हम किसी चीज़ को बार-बार करना चाहे तो उसे बार-बार नहीं करेंगे, उसको लूप की मदद से हम एक ही बार लिखेंगे ताकि वो बार-बार होने वाला काम हम एक ही बार में कर सके। लाइक मैं अगर पाँच को प्रिंट करना चाहूँ सौ बार, तो हम सौ बार क्या पाँच पाँच प्रिंट करेंगे? हम ऐसा नहीं करेंगे, हम लूप के अंदर एक कंडीशन देंगे ताकि वो उस कंडीशन की मदद से हम पाँच को एक ही बार लिख के हंड्रेड टाइम्स प्रिंट कर सके। तो उम्मीद करते हुए आप समझ गए होंगे। हम आगे बढ़ते हैं। तो हम व्हाइल लूप पे थे पहले, तो व्हाइल लूप का जो सिंटैक्स है वो मैंने आपको समझा दिया है। तो इसको मैं समझाने के लिए एक एग्जांपल लेता हूँ। इसके लिए एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ डॉलर ए, जिसका वैल्यू मैं देता हूँ फाइव, और फिर यहाँ पे व्हाइल लिख के एंटर मारूंगा तो इसका जो सिंटैक्स है वो आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे dollar A less than equals to ten है और इसके अंदर कोड लिखना है। इसके अंदर मैं लिखता हूँ एको और फिर लिखता हूँ the value of the variable each, और फिर एक स्पेस देता हूँ और फिर यहाँ पर लिखता हूँ डॉलर ए, डॉट ऑपरेटर लगाता हूँ कॉन्केटनेट करने के लिए। तो कॉन्केटनेट करके डॉलर ए और फिर सेमीकोलन दे के इसको रन करता हूँ। और उससे भी पहले मैं अपना जैम चालू कर लेता हूँ। दोस्तों, आप भी अपना जैम चालू कर लेना। तो यहाँ पर मैं जो हमारा अपाचे सर्वर है इसको स्टार्ट कर लेता हूँ और नेक्स्ट ब्राउज़र पे जाता हूँ और इसके बाद local host slash P H P T और फिर इंटर करता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पर जो मैंने जो लिखा था the value of variable each और जो वैल्यू दिया था फाइव, तो उसको एको किया था, वो अनगिनत बार आ रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। ऐसा इसलिए हो रहा है दोस्तों क्योंकि हमारा जो कंडीशन है वो इनफाइनाइट हो गया, उसका वैल्यू इनफाइनाइट लूप में चला गया। मैं आप लोगों को समझाता हूँ। हमारा यहाँ जो वेरिएबल था डॉलर है उसका वैल्यू था फाइव, तो पहले व्हाइल लूप में आया, कंडीशन चेक किया दस से कम है कि नहीं, तो कंडीशन ट्रू हुआ तो एको किया तो उस the value of variable is five print हो गया। और इसके बाद लूप से बाहर आया, फिर से वैल्यू चेक किया, dollar a is equal to five, दस से कम है या कि नहीं, तो ये भी ट्रू है और ये भी प्रिंट हो गया the value of variable is five. इसी तरह प्रिंट होता गया, अनगिनत बार, इनफाइनाइट बार प्रिंट होता गया। तो इसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, हम यहाँ पर एक कंडीशन लगाएंगे। अब इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट कुछ भी कर सकते हैं, मैं इंक्रीमेंट करता हूँ। यहाँ पर मैं लिखूंगा डॉलर ए प्लस प्लस, मतलब इसका मतलब मैं लिख देता हूँ dollar a is equal to dollar a plus one, मतलब ये हर बार एक एक करके डॉलर ए का वैल्यू बढ़ाता जाएगा। तो रन करने से पहले मैं यहाँ पे कॉन्कैटिनेट करके बी आर लगा देता हूँ एक, ताकि हमारा आउटपुट जो है वो अच्छा दिखे। तो अब मैं इसको रन करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि the value of variable is five six seven eight nine ten, ऐसा हमारा आउटपुट आ रहा है। ऐसा इसलिए आ रहा है क्योंकि दोस्तों हमारा जो ए का जो इनिशियल वैल्यू था वो फाइव था, और फाइव के बाद वो कंडीशन में आया, देखा कि dollar a less than equal to ten है कि नहीं, तो कंडीशन ट्रू है। दोस्तों मैं बता दूं कि अगर कंडीशन ट्रू है तो ही ये इसके अंदर जाएगा, जो हमारा बीच का जो स्टेटमेंट होगा उसके अंदर जाएगा। और इसके बाद अब value of variable dollar a वो फाइव प्रिंट कर दिया। और इसके बाद एक इंक्रीमेंट किया, फाइव से होकर छः आया, तो डॉलर ए अब छः है, तो छः दस से कम है, मतलब कंडीशन ट्रू है, तो नेक्स्ट छः प्रिंट कर दिया। इसी तरह सेवन एट नाइन टेन तक प्रिंट कर दिया। अब टेन के बाद जब वैल्यू इंक्रीमेंट होके ए का वैल्यू जब इलेवन हुआ तो वाइल के अंदर कंडीशन में आया, देखा कि ट्रू है कि नहीं, तो ये फॉल्स निकला, तो अब लूप से बाहर निकल आया, तो इसलिए हमारा फाइव टू टेन प्रिंट हुआ। अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि लाइक मैं डॉलर ए का वैल्यू वन कर देता हूँ, तो आप रन कराने पर वन टू टेन जो हमारा सारा का सारा वैल्यू है वो प्रिंट होके आ गया। अब मैं यहाँ पर एक काम करना चाहता हूँ, मैं यहाँ पर लगाऊंगा इफ और फिर इसका अंदर कंडीशन दूंगा dollar a is equal to is equal to अगर फाइव हुआ तो मैं यहाँ पर लगाऊंगा कंटिन्यू। तो कंटिन्यू का मतलब होता है कि ये जो इटरेशन चल रहा है इफ के अंदर, तो ये इसको स्किप कर देगा और नेक्स्ट इटरेशन में चला जाएगा। और यहाँ पर मैं लगाऊंगा डॉलर ए प्लस प्लस ताकि हमारा इटरेशन एक इंक्रीमेंट हो। तो हम ब्राउज़र पे इसको रन करा के देखते हैं। अब देख सकते हैं कि यहाँ पर the value of the variable one two three four और इसके बाद जो फाइव था वो स्किप हो गया, क्योंकि हमारा यहाँ डॉलर ए का जो वेरिएबल था वो फाइव था इफ के अंदर और इफ के अंदर कंटिन्यू स्टेटमेंट था, तो इसलिए जो एट इक्वल्स टू जब फाइव हुआ तो उस इटरेशन को ये स्किप कर गया और बाकी आगे का iteration six seven eight nine ten वो सारा का सारा यहाँ पर आ गया। तो आप समझ गए होंगे कि कंटिन्यू क्या काम करता है।
और अगर मैं यहाँ कंटिन्यू की जगह ब्रेक लगा दूँ, ब्रेक स्टेटमेंट क्या करता है आपको आउटपुट दिखाता हूँ। यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर वन टू थ्री फोर आया सिर्फ। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि ब्रेक क्या करता है, ब्रेक जब भी वेरिएबल का वैल्यू मैच करता है तो सीधा इटरेशन का तोड़ देता है और लूप के सीधा बाहर आ जाता है। यहाँ पर जब भी ए का वैल्यू फाइव हुआ तो सीधा लूप के बाहर आ गया। तो आप समझ गए होंगे कि ब्रेक और कंटिन्यू में फ़र्क क्या है। कंटिन्यू सिर्फ एक इटरेशन को स्किप करता है और ब्रेक सीधा लूप के बाहर ले आता है। और अब यहाँ मैं इस चीज़ को कमेंट आउट कर देता हूँ और अगला जो हमारा लूप है वो है फॉर लूप। तो फॉर लूप का क्या काम है, तो basically for loop while loop एक ही काम है। फॉर लूप का जो सिंटेक्स है वो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ पर फॉर लूप के जैसे इंटर मारूंगा तो आपके सामने एक ऐसा आ जाएगा। वी एस कोड में सबलाइन टेक्स्ट का एक बहुत ही अच्छा फ़ायदा है। तो यहाँ पर ऑलरेडी एक सिंटेक्स है, जैसे कि dollar I is equal to zero और बीच में कंडीशन देना है और उसके बाद इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट, और यहाँ पर सेकंड ब्रैकेट्स के अंदर आपको कोड लिखना है जो भी आप लिखना चाहे। तो यहाँ पर मैं dollar I less than five करता हूँ और यहाँ पर जो कोड है उसके अंदर मैं लिखता हूँ echo the value of I each और फिर डॉलर आई देता हूँ और फिर कॉन्कैटिनेट करके एक और बी आर टैग भी लगाता हूँ। और अब इसको मैं ब्राउज़र पे रन करता हूँ, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जीरो वन टू थ्री और फोर आया है। ऐसा इसलिए हुआ कि हमारा जब आई का वैल्यू जीरो था तो ये ट्रू निकला कंडीशन, तो इसलिए जीरो प्रिंट हुआ। जब वन था तो वन ट्रू निकला, फाइव से लेस देन हुआ तो इसलिए वो भी प्रिंट हुआ। जब टू था, थ्री था, फोर था, वो सब ट्रू निकला, फाइव से लेस देन था, इसलिए वो भी प्रिंट हुआ। और जब फाइव निकला तो वो कंडीशन फॉल्स हो गया, तो ये लूप के बाहर आ गया। तो ऐसे काम करता है फॉर लूप। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। और यहाँ पर मैं आप लोगों के आसानी के लिए फॉर लूप का सिंटेक्स लिख देता हूँ। तो पहले होता है यहाँ पर इनिशियलाइजेशन, जैसे कि dollar I is equal to zero, मतलब इनिशियल वैल्यू जीरो है, जीरो से लूप स्टार्ट होगा और उसके बाद है कहाँ तक जाएगा, मतलब कंडीशन देना है आपको, तो less than less than equals to या ग्रेटर देन कुछ भी कंडीशन देना है। और इसके बाद इंक्रीमेंट या decrement, dollar I plus plus लिख सकते हैं, माइनस माइनस लिख सकते हैं, इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट करना है तो ऐसा होता है फॉर लूप का सिंटेक्स। और इसके बाद सेकंड ब्रैकेट्स के अंदर कोड लिखना है। यहाँ पर मैं एक चीज़ और आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर जो इंक्रीमेंट ऑपरेशन है उसको मैं अगर हटा देता हूँ और फिर ब्राउज़र पे रन कराता हूँ तो आप देखना क्या होता है। अब जो the value of I zero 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 ऐसा करके प्रिंट हो गया है और मेरा जो ब्राउज़र है वो हैंग हो गया है, तो मैं इसको काट कर दूंगा। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि दोस्तों यहाँ पर पहले जो आई का वैल्यू जीरो आया तो यहाँ पर जीरो प्रिंट हुआ और उसके बाद इंक्रीमेंट हुआ ही नहीं, तो उसके बाद फिर से जीरो आया तो फिर से कंडीशन ट्रू निकला और फिर से जीरो प्रिंट हुआ और ऐसे करके इनफाइनाइट लूप में चला गया, जीरो अनगिनत बार प्रिंट होता गया। तो आप कंडीशन सिंटेक्स जो है उसको बिल्कुल सही तरीके से लिखें।
अब अगला जो हमारा लूप है वो है DoWhileLoop. तो DoWhileLoop को समझाने के लिए आप लोगों को मैं पहले यहाँ WhileLoop का सिंटेक्स लिखना चाहूँगा। तो WhileLoop का कुछ ऐसा सिंटेक्स था कि व्हाइल और इसके अंदर कंडीशन देना है और सेकंड ब्रैकेट्स के अंदर यहाँ पर आपको जो भी चाहे वो कोड्स लिखना था। तो WhileLoop में यहाँ पर क्या होता है कि व्हाइल में अगर कोई कंडीशन ट्रू निकला तो WhileLoop के अंदर जाएगा, वरना ये बाहर निकल जाएगा। लेकिन जो DoWhileLoop का सिंटेक्स है वो कुछ ऐसा है कि डू और फिर ब्रैकेट्स के अंदर आपको कोड्स लिखना है जो भी आप चाहे, और अंत में व्हाइल लिख के उसके अंदर कंडीशन देना है और इसके बाद एक सेमीकोलन देना है। सेमीकोलन देना आप मत भूलिएगा दोस्तों, ये बहुत से लोग भूल जाते हैं, ये बहुत ही आम बात है, लेकिन आप मत भूलना। अब यहाँ पर ये देख के ऐसा लग रहा है दोस्तों कि एक बार तो एग्जीक्यूशन होगा, जो इटरेशन है वो एक बार एग्जीक्यूशन होगा और उसके बाद व्हाइल में आएगा। व्हाइल में अगर कंडीशन ट्रू निकला तो ये वापस जाएगा और अगर फॉल्स निकला तो ये लूप के बाहर आ जाएगा। मतलब DoWhile और व्हाइल में जो डिफरेंस है वो मैं बता देता हूँ आपको। वो है कि DoWhile में जो कंडीशन है वो अगर ट्रू है तो कंडीशन चेक करेगा और फिर लूप में जाएगा, और अगर फॉल्स निकला तो बाहर आ जाएगा। लेकिन DoWhile में जो होता है वो एक बार एग्जीक्यूशन होगा ही होगा। अगर व्हाइल में जो कंडीशन है वो अगर फॉल्स भी निकले, अगर आपका कंडीशन फॉल्स भी निकले तो भी आपको एग्जीक्यूशन का आउटपुट एक बार मिलेगा ही मिलेगा। मैं आप लोगों को एग्जाम्पल के थ्रू इस चीज़ को समझाता हूँ, उससे पहले इस चीज़ को मैं कमेंट आउट कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पर एक वेरिएबल क्रिएट करूँगा डॉलर आई, जिसका मैं वैल्यू दूंगा वन, और अब मैं यहाँ पर डू लिख के एंटर मारूंगा तो आप देख सकते हैं कि डू का जो सिंटेक्स है वो हमारा सबलाइन टेक्स्ट में ऑटोमेटिकली आ गया। तो यहाँ पर डू और सेकंड ब्रैकेट्स के अंदर कोड और उसके बाद व्हाइल, तो यहाँ पर व्हाइल के अंदर डॉलर ए की जगह मैं डॉलर आई कर दूंगा और यहाँ पर कोड की जगह मैं लिखूंगा एको डॉलर आई और इसके बाद एक बी आर टैग भी ऐड करूंगा। और यहाँ पर मैं डॉलर आई को एक इंक्रीमेंट करूंगा तो डॉलर आई प्लस प्लस। और इसके बाद मैं अगर इसको ब्राउज़र पे रन कराता हूँ तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि output one two three four five यहाँ पर आ गया। तो अब आप समझ सकते हैं कि हमारा जो इनिशियल वैल्यू था वो वन था, तो one two three four five while के कंडीशन के अंदर ये सारे वैल्यू ट्रू निकला कंडीशन, तो इसलिए प्रिंट हुआ। और जैसे ही सिक्स हुआ तो कंडीशन फॉल्स निकला तो वो बाहर चला गया। तो यहाँ पर मैं एक चीज़ और आप लोगों को दिखाता हूँ, यहाँ पर मैं डॉलर आई का जो वैल्यू है वो हंड्रेड कर देता हूँ। तो आप क्या होना चाहिए था, आप हमारा जो कंडीशन है I less than equals to five, तो हंड्रेड तो less than equals to five नहीं है, ये तो फॉल्स है, तो हमारा तो आउटपुट फॉल्स आने वाला था। लेकिन अगर मैं आपको यहाँ पर रन करके दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हंड्रेड आउटपुट आ रहा है। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया था कि जो DoWhileLoop है तो वो एक बार ना एक बार एग्जीक्यूशन करता ही है। तो पहले इनिशियल वैल्यू हंड्रेड निकला तो एग्जीक्यूशन कर गया, और इसके बाद व्हाइल में आया तो फॉल्स निकला और इसके बाद लूप से बाहर चला गया।
अगला जो हमारा PHP का आखिरी लूप है वो है फॉर ईच लूप। तो इसके लिए मैं यहाँ पर लिखूंगा डॉलर ए आर आर, मतलब एक एरे लूँगा। तो एरे और फिर इसके अंदर मैं कुछ वैल्यूज़ लूँगा। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा सौरभ लिखूँगा और इसके बाद लिखूँगा संदीपन और इसके बाद एक और मैं वैल्यू लूँगा जो कि है शुभदीप लिखूँगा। तो फिर यहाँ पर इसके बाद मैं यहाँ पर फॉर ईच लिखूँगा और फिर जैसे ही मैं इंटर करूँगा तो यहाँ पर मेरा जो है सिंटेक्स आ गया। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि डॉलर वेरिएबल एच की और फिर डॉलर वैल्यू। तो ये कहना क्या चाहता है मैं आप लोगों को समझा देता हूँ।
आप इसकी मदद से कोई भी ऑब्जेक्ट की की या वैल्यू दोनों पा सकते हो, लेकिन यहाँ पर हमारा जो एरे है तो मैं यहाँ पर डॉलर वेरिएबल की जगह लिख दूंगा डॉलर एरे। तो डॉलर ए आर आर मैंने लिया लिया था तो इसलिए डॉलर ए आर आर। और यहाँ पर मैं की हटा दूंगा क्योंकि हमें सिर्फ वैल्यू चाहिए। और कोट की जगह मैं लिखूंगा एको और फिर यहाँ पर सिंपली डॉलर वैल्यू लिख दूंगा और फिर एक बी आर टैग भी ऐड करूँगा।
और यहाँ पर हमें एरे में एक सेमीकोलन देना होगा और यहाँ पर मैं रन कराता हूँ तो आप देख सकते हैं कि सौरभ, संदीपन, शुभदीप तीनों वैल्यू जो हमने दिया था वो आ गया है। तो आप इसको फॉर लूप से भी कर सकते थे, लेकिन हमारा यहाँ फॉर ईच लूप में हमने किया। ऐसा इसलिए किया क्योंकि अगर हम इसको फॉर लूप से करते तो बहुत ही मुश्किल होता है। तो फॉर ईच लूप में एक लाइन से हो गया, बहुत ही आसानी से हो गया।
हमें एरे का इंडेक्स देना पड़ता, लेकिन यहाँ पर हमने सिर्फ एरे एच वैल्यू लिखा और एरे का जो वैल्यू था वो यहाँ पर आ गया। बेसिकली फॉर ईच लूप जो है वो एरे या ऑब्जेक्ट के की या वैल्यू के लिए यूज होता है। तो हम आगे इस चीज़ को डिटेल्स में देखेंगे और भी। आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं दोस्तों। और हमारे चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों।